Welcome back दोस्तों, आज मैं आपके सामने रिसेंटली थाईलैंड में रिलीज हुई एक हॉरर मिस्ट्री मूवी को लेकर आया हूँ। इसका नाम है home for rent. Movie में जबरदस्त ट्विस्ट देखने को मिलते हैं, तो चलिए फटाफट से मूवी की कहानी को स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले लुटा दो प्यार फॉर इंस्टाग्राम। कहानी की शुरुआत में ही निंग नाम की एक लड़की अपने एजेंट टॉम के साथ अपने फ्लैट आती है चेक करने के लिए, जो इसने दूसरों को भाड़े पर दिया था। अपने फ्लैट आने के बाद निंग ये देखती है कि इसका फ्लैट बहुत ही गंदा है। फ्लैट की हालत देखकर बहुत दुखी होने लगती है। अगर निंग अपने फ्लैट को दोबारा ठीक करना होगा तो अपने पैसों से करना होगा, क्योंकि जिन लोगों को इसने भाड़े पर दिया था अपने फ्लैट को, वो लोग दूसरे कंट्री को जा चुके होते हैं। निंग की फाइनेंशियल कंडीशन भी उतनी ठीक नहीं होती, इसीलिए निंग अपने खुद के घर को भी भाड़े पर देने का सोचती रहती है। लेकिन एक्चुअली यहाँ पर निंग का घर अपने हस्बैंड क्वीन के नाम पर होता है और निंग का हस्बैंड क्वीन हरगिज नहीं चाहता कि ये अपने खुद के घर को दूसरों को भाड़े पर दे। निंग हमेशा क्वीन को यही बात समझाती रहती है, अगर हम हमारे घर को भाड़े पर दें तो ऑलमोस्ट हर महीना पचास से साठ हजार आ सकते हैं। थोड़ा फाइनेंशियली स्टेबल होना चाहती है निंग, लेकिन इसके बावजूद भी क्वीन टोटली मना करने लगता है। इन दोनों की एक क्यूट सी बेटी होती है जिसका नाम होता है इंग। खैर कुछ दिनों बाद क्वीन निंग की बात मान लेता है कि ये दोनों अपने घर को भाड़े पर देंगे। इसके कुछ दिनों बाद निंग का एजेंट दो औरतों को निंग के घर लाता है, डॉक्टर रात्रि और डॉक्टर नच। ये दोनों निंग के घर को बस ऐसे ही देखते रहते हैं। इसी दरमियान में डॉक्टर रात्रि क्वीन को एक किताब देती है। खैर डॉक्टर रात्रि और डॉक्टर नच को निंग का घर पसंद आने पर ये दोनों यहाँ पर शिफ्ट होने का डिसाइड कर लेते हैं। उसके बाद निंग की फैमिली एक छोटे से अपार्टमेंट में शिफ्ट होते हैं। बेचारा क्वीन हॉल में सोते रहता है। निंग अपने बेटी के साथ बेडरूम में सोती रहती है। मतलब बस एक छोटा सा फ्लैट होता है ये। खैर एक रात निंग अपने हस्बैंड क्वीन के पास जाकर उसके चेस्ट पर एक ट्रायंगल शेप वाला टैटू देखती है। क्वीन कहने लगता है कि एक छोटे से चैलेंज में हार गया, जिसकी वजह से ये टैटू डलवाना पड़ा मुझे। फिलहाल निंग इस टैटू को लेकर इतना सीरियस नहीं होती। खैर दूसरे दिन निंग अपने कुछ चीजें लेने के लिए अपने पुराने घर जाने लगती है। निंग को यहाँ पर देखकर पहले तो डॉक्टर रात्रि और डॉक्टर नच निंग से थोड़ा रूडली बिहेव करने लगते हैं, लेकिन बाद में नॉर्मल से ही बात करने लगते हैं। लेकिन डॉक्टर रात्रि निंग को घर में आने ही नहीं देती। वो दोनों खुद निंग की चीजें लाकर दे देते हैं। वापस जाते वक्त निंग विंडो के जरिए से कुछ अजीब की चीजें देखने लगती है। मतलब डॉक्टर रात्रि की बेटी डॉक्टर नच सारे जगह पर कर्टन्स ढकने लगती है और उसी तरह कुछ अजीब से ही बिहेव करने लगती है। उसी वक्त निंग की नेबर इसको एक मैसेज करती है कि एक बार मुझसे आकर मिलो। तो उसी तरह से निंग अपने नेबर के घर जाती है। इसकी नेबर निंग से कहने लगती है कि तुम्हारे घर में जो दो औरतें रेंट पर आई है ना, वो कुछ अजीब से ही बिहेव कर रही है। हमेशा वो दोनों घर में ही रहते हैं। सुबह सवेरे चार बजे से लेते हुए साढ़े चार बजे तक कुछ अजीब के मंत्र पढ़ते रहते हैं। उन दोनों को देखकर हमारा कुत्ता बहुत डर रहा था।
दूसरे दिन हमारा कुत्ता हमारे घर के पीछे मरा पड़ा था। ये सारी चीजें सुनने के बाद निंग के तो होश ही उड़ जाते हैं। खैर अब उसी तरह निंग ने नच के शरीर पर भी एक टैटू को देखा था, ट्रायंगल वाला, और वही टैटू अपने हस्बैंड के चेस्ट पर भी होता है। क्वीन घर आने के बाद निंग क्वीन से इसी के बारे में पूछने लगती है, लेकिन क्वीन इन सारी चीजों को बहुत ही नॉर्मली बताने लगता है। बाद में निंग अपने हस्बैंड से उस रेड कलर किताब के बारे में पूछने लगती है जो डॉक्टर रात्रि ने क्वीन को दिया था। एक्चुअली निंग ने उस किताब को बाहर फेंक दिया था, लेकिन इसके बावजूद भी वो किताब इसके घर में मौजूद होती है। रात होने के बाद जब निंग और उसकी बेटी सो रही होती है, निंग की बेटी फटाक से अपनी नींद से जाग जाती है। निंग भी जाग जाती है। इसकी बेटी कहने लगती है कि माँ, मुझे लगता है कि हमारे घर में कोई है। निंग अपने सारे घर की तलाशी लेने लगती है। तभी एक अलमारी से एक भयंकर हाथ बाहर आकर दोबारा वापस अंदर चला जाता है। उसके बाद निंग अपने बेडरूम में जाकर खिड़की से बाहर देखती है तो इसके घर के बाहर काफी सारे कौवे होते हैं। निंग फटाफट से उस विंडो को बंद करके यही सोचने लगती है कि इतनी रात को कौवे यहाँ पर क्या कर रहे हैं। उसके बाद निंग की नेबर निंग को एक वीडियो मैसेज सेंड करती है। इसकी नेबर सीक्रेटली उस वीडियो को रिकॉर्ड किया होता है। एक्चुअली उस वीडियो में डॉक्टर रात्रि एक किताब को अपने चेहरे के पास रखकर कुछ मंत्र वगैरह पढ़ती रहती है। उसी वक्त डॉक्टर रात्रि निंग की नेबर को देख लेती है और यहाँ पर ये वीडियो खत्म होता है। ये वीडियो देखने के बाद निंग अपने नेबर की ही फिक्र करने लगती है। उसी वक्त निंग ये देखती है कि इसके घर में इसका हस्बैंड मौजूद नहीं है। थोड़ी देर के बाद निंग की नेबर ने जो वीडियो इसको भेजा था ना, वो वीडियो डिलीट कर देती है। जब निंग इसके बारे में सवाल पूछने लगती है मैसेजेस के जरिए से, तो इसकी नेबर कुछ भी जवाब ही नहीं देती। दूसरे दिन निंग अपने नेबर को देखने के लिए उसके घर आती है, लेकिन इस घर में कोई भी मौजूद नहीं होता। डॉक्टर नच निंग से कहने लगती है कि इस घर में की औरत फिलहाल अपने गांव गई है, कुछ दिनों बाद लौटेगी। यह सुनने के बाद निंग को इन दोनों पर ही शक होने लगता है, रात्रि और नच पर, लेकिन कुछ भी ना कहते हुए वापस चली जाती है। उसके बाद निंग अपने फ्रेंड पुलिस ऑफिसर को कॉल करके डॉक्टर नच के बारे में थोड़ा इंक्वायरी करने के लिए कहती है। उसके बाद जब निंग वापस अपने घर आती है तो इसकी बेटी एक छोटे से डॉल से खेलती रहती है जो इसके फादर ने इसको दिया था। निंग को ये डॉल बिल्कुल भी पसंद नहीं आती, लेकिन इसकी बेटी को बहुत पसंद आती है। उसी रात निंग अपने बेटी के बेड के पास एक अजीब की आत्मा को देखती है और उसी तरह वो आत्मा निंग को भी डराने की कोशिश करने लगती है, लेकिन निंग नहीं डरती। उसके बाद सुबह सवेरे तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर क्वीन अलार्म रखकर अपने घर से कहीं पर जाने लगता है। निंग उसी तरह से अपने हस्बैंड को फॉलो करने लगती है तो क्वीन अपने टेरेस के ऊपर जाकर कुछ अजीब के मंत्र वगैरह पढ़ते रहता है। क्वीन के ऊपर ही काफी सारे कौवे घूमते रहते हैं। निंग इस चीज को चोरी चुपके से देखते हुए शौक में रह जाती है और उसी तरह इसकी वीडियो भी बनाने लगती है। तभी निंग को ऐसा लगता है कि इसके कैमरे के सामने किसी की आत्मा खड़ी है। ढंग से वीडियो रिकॉर्ड ही नहीं कर पाती, डर के मारे वहां से नीचे चली जाती है। यहाँ पर एक और बात यह है कि टेरेस के ऊपर क्वीन अकेला कुछ मंत्र वगैरह पढ़ते रहता है, लेकिन आवाज काफी सारे लोगों की आती रहती है।
सुबह होने के बाद निंग अपने घर में कुछ ब्लैक मैजिक के रिलेटेड चीजों को देखती है। खैर उसके बाद निंग अपनी बेटी को पिकअप करने के लिए जब उसके स्कूल जाती है तो निंग के बेटी के पास रात्रि और नच एक रेड कलर वाली किताब को इनको देकर इसे पढ़ने के लिए कहते रहते हैं। ये देखकर निंग फटाफट से अपनी बेटी के पास जाती है तो तब तक डॉक्टर रात्रि वहाँ पर मौजूद नहीं होती। अपनी बेटी के शरीर पर भी उसी तरह का टैटू मौजूद होता है, ट्रायंगल शेप का। अपनी बेटी से पूछने लगती है कि डॉक्टर रात्रि तुम्हारे पास क्या कर रही थी, लेकिन इसकी बेटी तो यही कहने लगती है कि माँ मेरे साथ तो कोई भी नहीं था। खैर निंग अपनी बेटी को वापस घर लाकर अपने कपड़े शपड़े पैक करने लगती है यहाँ से फटाफट से जाने के लिए, लेकिन क्विन इन दोनों को रोकने लगता है। निंग को एक छापड़ भी लगाता है। वहाँ के सिक्योरिटी गार्ड्स क्विन का बर्ताव देखकर इसको रोकने की कोशिश करने लगते हैं। तो इसी प्रोसेस में निंग अपनी बेटी को लेकर गाड़ी के जरिए से वहाँ से चली जाती है। निंग अपनी बेटी को लेकर एक होटल में आती है। यहाँ आने के बाद बहुत ही सुकून के साथ अपनी बेटी से सच बताने के लिए कहती है, लेकिन इसकी बेटी कुछ भी नहीं बताती। उसके बाद निंग अपने फ्रेंड पुलिस ऑफिसर नट से मुलाकात करती है। कहने लगता है कि मैंने डॉक्टर रात्रि के बारे में इंक्वायरी की, डेटाबेस में उसका आईडी नंबर अलग है, लेकिन मैंने ओरिजिनल आईडी से चेक किया तो मुझे ऐसा लगा कि वो डॉक्टर रात्रि नहीं है। उसके बाद निंग वापस अपने घर आती है तो इसकी बेटी मौजूद नहीं होती और उसी तरह बेड के ऊपर शायद खून से ट्रायंगल शेप ड्रॉ किया होता है। वहां से जब निंग क्वीन के पास जाती है तो उस घर में भी ब्लैक मैजिक के रिलेटेड काफी सारी चीजें होती है। यहाँ पर भी इसकी बेटी मौजूद नहीं होती। उसके बाद निंग अपने एजेंट टॉम को कॉल करके डॉक्टर रात्रि और नच के बारे में पता करने के लिए कहती है। सो टॉम निंग से कहने लगता है कि मुझे पता है वो दोनों कहाँ पर है, चलो मैं तुमको ले चलता हूँ। इस तरह से जब निंग गाड़ी में बैठती है तो टॉम निंग पर हमला करने लगता है। तभी हम ये देखते हैं कि टॉम के हाथ पर भी वही ट्रायंगल शेप का टैटू होता है। खैर टॉम निंग को बेहोश करके एक सूटकेस में बंद करके एक सुनसान जगह पर ले जाने लगता है, शायद इसको मारने के लिए। उसके बाद सीन थोड़ा फ्लैशबैक में जाने लगता है 11 साल पहले। एक्चुअली क्वीन की ऑलरेडी शादी हो चुकी होती है। इसकी पहली पत्नी की बेटी का नाम होता है जा। कुछ दिनों बाद ही क्वीन की पहली पत्नी क्वीन को छोड़कर चली गई। क्वीन अपनी बेटी जा को माँ की कमी होने ही नहीं देता, बहुत प्यार करते रहता है। बाप बेटी अपनी लाइफ में बहुत खुश होते हैं, लेकिन एक दिन जब जा स्नान करने के लिए जाती है तो करंट शॉक लगने की वजह से जा की मौत हो जाती है। जा मरने के बाद बेचारा क्विन टोटली डिप्रेशन में चला जाता है। कभी दारू पीता, कभी गुमसुम बैठता। एक छोटी सी डॉल को अपनी बेटी समझकर इसी डॉल से बातें करते रहता है। और यहाँ पर मैं आपको ये बता दूं, यही डॉल निंग की बेटी इनके पास होती है। खैर एक दिन अचानक से निंग और क्विन की मुलाकात होती है। ये दोनों एक दूसरे को लाइक करने लगते हैं, शादी भी हो जाती है इन दोनों की। क्विन ने अपने बेटी के सारे खिलौने ऑलरेडी किसी जगह पर छुपा चुका होता है। कुछ दिनों बाद डॉक्टर रात्रि क्विन के घर आकर बाथरूम में क्विन की बेटी जा की आत्मा को देखती है। मतलब क्वीन की बेटी जा मरने के बाद जा की आत्मा अपने फादर के इर्द गिर्द ही घूमती रहती है। यह जानने के बाद क्वीन बहुत खुश होने लगता है। उसके बाद डॉक्टर रात्रि क्वीन को एक लाल कलर की किताब देकर कहने लगती है कि अगर तुम अपनी बेटी को बार बार देखना चाहते हो तो हमारे टीम में शामिल हो जाओ। तो क्वीन अपनी बेटी के प्यार में अपनी बेटी को बार बार देखने के लिए डॉक्टर रात्रि की टीम में शामिल हो जाता है। इनके साथ पूजा पाठ करने लगता है, ब्लैक मैजिक वगैरह करने लगता है। सीन प्रेजेंट डे पर शिफ्ट होता है। क्वीन डॉक्टर रात्रि के साथ मिलकर काफी सारी बार पूजा पाठ किया, लेकिन इसके बावजूद भी क्वीन को इसकी बेटी नजर नहीं आती। यही बात डॉक्टर रात्रि से पूछने लगता है, क्यों मेरी बेटी की आत्मा मुझे नजर नहीं आ रही? डॉक्टर रात्रि कहने लगती है, लगता है तुम्हारी बेटी की आत्मा को शांति मिल चुकी है। क्वीन कहने लगता है, नहीं ऐसा हरगिज नहीं हो सकता, मैं अपनी बेटी को देखना चाहता हूँ, प्लीज आप मेरी बेटी की आत्मा को मुक्ति ना दिलवाए। डॉक्टर रात्रि कहने लगती है, ठीक है, इसके लिए एक रिचुअल है, अगर तुमने वो रिचुअल किया तो तुम अपनी बेटी से दोबारा बात कर सकते हो। सो क्वीन वो रिचुअल करने के लिए रेडी हो जाता है। यहाँ पर एक और बात यह है कि निंग की बेटी इन अपने घर में जा की आत्मा को देखती थी पहले से भी। अब डॉक्टर रात्रि ने क्वीन से कहा था कि इस रिचुअल में तुम्हारी दूसरी बेटी इनकी जरूरत पड़ेगी। और यहाँ पर एक और शॉकिंग बात यह है कि इनको एक और सच बात पता होती है। जब इन वो सच्चाई अपने फादर को बताने वाली होती है, इसी दरमियान में निंग ने अपनी बेटी को लेकर होटल चली गई। निंग ने ही अपने फादर को कॉल करके उस होटल का एड्रेस बताया। क्वीन अपनी बेटी को अपने नेबर के घर में छुपा के रखा होता है। अब वो रिचुअल ये है कि डॉक्टर रात्रि जा की आत्मा को भी इनके शरीर में भेजना चाहती है, इसीलिए डॉक्टर रात्रि ने क्वीन और इनके शरीर पर वो ट्रायंगल शेप वाला टैटू लगवाया था। अब यहाँ पर क्वीन अपने दोनों बेटियों को भी हासिल करना चाहता है। सो इस तरह से जब अपनी बेटी के साथ रिचुअल करने ही वाला होता है, तभी इसकी नेबर कुछ अजीब से बिहेव करते हुए क्वीन को एक चाकू से स्टैब करने लगती है, जिसकी वजह से क्वीन बेहोश हो जाता है। यह देखकर वो छोटी बच्ची इंग जोर जोर से चिल्लाने लगती है। उसी वक्त डॉक्टर नच आकर उस छोटी बच्ची को वहां से ले जाती है रिचुअल्स करने के लिए। उसके बाद हमको डॉक्टर रात्रि के पर्सपेक्टिव व्यू से कहानी देखने को मिलती है। मतलब पहले निंग के पर्सपेक्टिव व्यू से कहानी देखे, उसके बाद क्वीन और निंग की पर्सपेक्टिव व्यू से, और अब डॉक्टर रात्रि की कहानी दिखाया जाता है। डॉक्टर रात्रि क्वीन के पास आने से पहले रात्रि की नजर उस छोटी बच्ची इन पर थी। निंग का एजेंट टॉम भी डॉक्टर रात्रि का फॉलोवर ही होता है। एक दिन डॉक्टर रात्रि, डॉक्टर नच और टॉम निंग के फ्लैट जाकर वहाँ के सारे के सारे सामान बिखर देते हैं। हालांकि वो फ्लैट सही सलामत ही था। इस बिखरे हुए फ्लैट को देखकर निंग ने यही डिसाइड किया था कि ये अपने घर को भी भाड़े पर देगी। उसके बाद जब डॉक्टर रात्रि इस घर को शिफ्ट होती है तो इस घर में ऑलरेडी जा की आत्मा होती है, तो उस आत्मा को कैद करके एक गुड़िया में रख देती है। प्रेजेंट डे पर डॉक्टर रात्रि इनको लेकर उस रिचुअल की जगह पर ले जाती है।
जा की आत्मा को इनके शरीर में भेजने के लिए। यहाँ पर हम ये देखते हैं, इस कमरे में काफी सारे आत्माएं हैं। डॉक्टर रात्रि उस छोटी बच्ची को देखकर ये कहने लगती है कि 50 साल पहले मेरी टीचर ने मेरे साथ ये रिचुअल किया था, अब मेरे शरीर में दूसरी औरत की भी आत्मा है, उस औरत की आत्मा मेरे शरीर को भी शेयर कर रही है। खैर यहाँ पर एक और जबरदस्त ट्विस्ट देखने को मिलता है। एक्चुअली डॉक्टर रात्रि जा की आत्मा को इनके शरीर में नहीं भेजना चाहती। डॉक्टर रात्रि की एक सात साल की बेटी है, इसने अपनी बेटी की आत्मा एक डॉल में कैद करके रखा होता है। उस छोटी बच्ची की आत्मा को इनके शरीर में प्रवेश करवाना चाहती है। डॉक्टर रात्रि ने बेचारी क्वीन को इमोशनली ब्लैकमेल करके इसका इस्तेमाल किया। यहाँ पर एक और बात यह है कि एक्चुअली निंग को जिसकी आत्मा डरा रही थी वो जा की नहीं बल्कि रात्रि की बेटी की आत्मा थी, जो बहुत ही बुरी किस्म की आत्मा होती है। दूसरी तरफ जब टॉम निंग को मारने की कोशिश कर रहा होता है, निंग होश में आकर टॉम को ही जख्मी करके उसके जरिए से डॉक्टर रात्रि का पता करके वहां पर जाने लगती है। At the same time queen होश में आकर अपनी बेटी इनको बचाने की कोशिश करने लगता है। तभी डॉक्टर नच अपने पावर से क्वीन को मार देती है। At the same time ceiling के ऊपर से पानी के बूंदें गिरते रहते हैं, लेकिन डॉक्टर नच किसी भी तरह से इस रिचुअल को कंप्लीट करना चाहती है। तभी यहाँ पर निंग आकर इनका रिचुअल तोड़ने के लिए माइक्रोवेव को ब्लास्ट कर देती है। ब्लास्ट होने के बाद फटाफट से अपनी बेटी को बचाने के लिए अंदर जाती है, लेकिन तब तक वो रिचुअल खत्म हो चुका होता है। उस कमरे के सारे के सारे आत्मा निंग को जकड़े होते हैं। उसके बाद जब निंग गलती से एक डॉल के ऊपर अपना पैर रखती है तो उस डॉल में की रात्रि की बेटी की आत्मा फ्री हो जाती है। निंग अपनी बेटी को लेकर वहां से जाने की कोशिश करने लगती है। डॉक्टर रात्रि भी इसको फॉलो करने लगती है। उसी वक्त वो सीलिंग गिरने की वजह से इस सीलिंग के नीचे ये सारे लोग फंसकर रह जाते हैं। निंग, रात्रि और नच सारे के सारे लोग बेहोश हो जाते हैं। थोड़ी देर के बाद इनका होश आने पर नच के सर पे वार करके उसको मार देती है। यहाँ पर बात यह है कि क्वीन की बेटी जा की आत्मा उस डॉल में होती है ना, क्वीन ने उस रिचुअल करके जा की आत्मा को इनके शरीर में भेज चुका होता है। अब वही जा की आत्मा डॉक्टर रात्रि और डॉक्टर नच को मार देती है। खैर थोड़ी देर के बाद यहाँ पर पुलिस वाले आकर निंग और उसकी बेटी को हॉस्पिटल ले जाते हैं। उसके बाद निंग को समझ में आ जाता है कि इनके शरीर में जा की आत्मा है, लेकिन निंग ने अपनी बेटी को खो दिया, वही इनको पता नहीं चलता इनकी आत्मा अब कहाँ पर है। निंग जा को भी अपनी बेटी की तरह परवरिश करने लगती है। इस तरह से ये मूवी यहाँ पर दी एंड होती है। तो मूवी कैसे लगी कमेंट करके बताना जरूर। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक take care, bye bye, see you soon.